अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए बहुत मज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं बनाऊंगी kaddu ki sabzi, जिसको काशी फल भी कहते हैं और इसी से पेठा मिठाई भी बनती है। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा Oil डालेंगे। INGREDIENTS डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्वांटिटी के साथ मेंशन होंगे, वहाँ से नोट कर लीजिएगा। एक मैंने छोटी सी Pyaz ली है। अब इसको इतनी देर पकाएंगे Pyaz को कि यह हल्की सी नरम पड़ जाए या गुलाबी गुलाबी सी हो जाए। इसके अंदर कुछ खड़े गरम मसाले जाएंगे, जिसके अंदर है Zeera, Kalongi, Meethi dana और यह है Jawa mirch। आप लंबी भी ले सकते हैं और गोल भी ले सकते हैं। मैंने दोनों इस्तेमाल किए, आपको जो अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर लीजिएगा। इसको अच्छे से जो है आप जब गुलाबी गुलाबी करने लगें तब आप इसके अंदर शामिल करेंगे ये तमाम खड़े मसाले जो मैंने भी आपको दिखाए थे। उमूमन तो ये बहुत मीठी सब्ज़ी होती है, Pyaz इसमें कम डालनी चाहिए। मैं तो बोलूँगी आप Pyaz बिल्कुल ना डालें, लेकिन मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि मसाला थोड़ा सा इसका भुन जाए। इतने ही मसाले से ये बहुत बहुत मज़े की बनती है। अब इसकी स्पेशलिटी क्या है कि लोग इसको क्या करते हैं कि बग़ैर छिलके के बनाते हैं। मेरी माँ ने इसको छिलके समेत बनाए। इसका छिलका बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता, इसको बिल्कुल पील ऑफ नहीं करें। अगर पील ऑफ कर देते हैं तो वो बहुत ज़्यादा मैशी मैशी सी हो जाती है, जैसे आपका आलू का भुर्ता हो जाता है ना, बिल्कुल वैसी हो जाती है। अगर आप इसको छिलके समेत बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी मैशी मैशी सी नहीं होगी, बल्कि खड़ी खड़ी सी रहेगी। एक दफ़ा मेरे कहने से इस तरीके से बना के देखें, बहुत ज़्यादा मज़े की बनती है और इतना टेस्ट होता है इसके छिलकों में कि अगर आप खाना चाहें तो खा लें, वरना जिस टाइम आप खाएं उस टाइम इसको निकाल सकते हैं। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हस्ब ज़रूरत नमक और डालूँगी इसके अंदर हाफ़ टी स्पून के करीब Haldi। Haldi ऑप्शनल है क्योंकि ऑलरेडी ये इतना येलो येलो सा होता है, पकने के बाद और येलो हो जाता है, तो आप थोड़ी सी Haldi इसमें ज़रूर डालें, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ज़रूर डालें। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और करीब 10 मिनट के लिए मैं इसको ढक के रख दूंगी और बिलीव में 10 मिनट में ये गल जाएगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा, ना ही कोई टमाटर जाएगा, क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पानी छोड़ती है। ये देखें, मैंने पानी नहीं डाला था लेकिन इसने कितना सारा पानी छोड़ा है। इसको आप अच्छे से मिक्स करेंगे, बस आप समझें आपकी जो ये सब्ज़ी है ये ऐसे ही तैयार हो जाएगी। अब ये ज़ाहिर थोड़ी सी स्वीट होती है तो इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ी सी Imli, जिसको मैंने भिगो के रख लिया था थोड़ी देर के लिए। जब ये थोड़ी सी फूल जाएगी Imli तब मैं इसके अंदर डालूँगी। अब मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ कि देखें, अगर हम इसको छिलके समेत बनाएंगे तो ये इस तरीके से बिल्कुल हलवा हो जाएगी और अगर आप इसको छिलके के साथ बनाएंगे तो ये इस तरीके से रहेगी, थोड़ी सी कड़क रहेगी। आप इसको जितनी देर चाहे कुक कर सकते हैं, लेकिन इसको सिर्फ 10 से 15 मिनट तक ही कुक करिएगा, ओवर कुक नहीं करिएगा, वरना ये बेइंतहा ना हलवा हलवा टाइप हो जाएगी। अगर आपने पेठा मिठाई खाई हो तो वो इसी से बनती है।
और ये बहुत मज़े की बनती है। अगर बच जाए तो आप इसको सुबह पराठे के साथ खा सकते हैं, पूरियों के साथ भी खा सकते हैं। अब आप देख लें इसमें पानी कितना है। अब मैं इसको तेज़ आंच करके जल्दी जल्दी से भूनूंगी ताकि इसका जितना भी पानी है वो रिड्यूस हो जाए, बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इसी टाइम मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी इमली और इसको ज़रा सा भूनेंगे और मज़ेदार सी हमारी kaddu ki sabzi या petha ki sabzi तैयार हो जाएगी। ये देख लें कितनी ज़बरदस्त बन गई है और इसका बिल्कुल भी हलवा नहीं बना है। आपको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है, अपना फीडबैक देना है और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। थोड़ा सा Haradhunya और मैंने हरी मिर्च डाल दी थी। मैं इसको डिश आउट नहीं करी, बस यहीं से आपको दिखा रही हूँ। ये बहुत क्विक रेसिपी है और ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। अम्मी जो है ऐसे ही बनाती हैं, बहुत बहुत मज़े की बनी। आप चाहे तो उसमें पिसी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है, लेकिन मेरी माने तो इसको ऐसे ही बनाएगा। तो अगली रेसिपी तक के लिए सबा फुरकान को इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।